Hello friend, welcome Y2Math Classes. आज हम इस वीडियो में गुणा करना सीखेंगे, वो भी एकदम शॉर्ट ट्रिक से। आपने बेसिक से तो गुणा करना जानते ही होंगे, लेकिन हम इसे आपको एकदम आसान विधि से सिखाएंगे, तो इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर चलिए हम आज का पहला प्रश्न यानी कि पहला गुणा स्टार्ट करते हैं। पहला दिया है हमारा उनचास गुणे छब्बीस, यानी क्या उनचास का गुणा हमें छब्बीस में करना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले इसका एक नियम आपको हम बताते हैं। जैसे, जैसे हमारे पास अंक दिया रहेगा ए बी सी और डी, तो इसमें हम क्या करेंगे, इनका गुणा करना होगा। तो सबसे पहले हम इनका गुणा, डी का गुणा बी में करेंगे, उसके बाद यानी कि पहले हम डी का गुणा बी में करेंगे, उसके बाद डी का गुणा ए में और सी का गुणा बी में करके, यानी कि इस तरह से गुणा करके इसे हम जोड़ लेंगे दोनों को। उसके बाद हम फिर एक ए का गुणा सी में या फिर सी का गुणा ए में करेंगे। यह रहा दो अंकों यानी कि दो अंकों का गुणा करने का नियम। तो फिर चलिए इस नियम को इस पर हम अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर दिया है छः, छः का गुणा नौ में करेंगे तो नौ छक चौवन, यानी कि यहाँ पर हो गया चार, हासिल बचा हमारे पास पाँच। अब इसके बाद इसका गुणा करेंगे इसके साथ, तो यह हो जाएगा छः चौक चौबीस और यह हो जाएगा नौ दूनी अठारह। तो चौबीस और अठारह जोड़ लेंगे तो हमारे पास होगा आठ चार बारह, हासिल एक, दो एक तीन एक चार, और कितना था हासिल पाँच था, पाँच इसमें जोड़ेंगे तो हो जाएगा सैंतालीस। तो यहाँ से लिखेंगे सात, हासिल बचा चार। अब इसके बाद इसका गुणा करेंगे दो का गुणा चार में, तो यह हो जाएगा चार दूनी आठ और हासिल चार था, आठ चार बारह, यानी कि हमारा सही उत्तर हो जाएगा बारह सौ चौहत्तर। यही हो जाएगा इसका गुणा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि यह गुणा आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। तो चलिए इसी तरीके से एक गुणा और लेते हैं। जैसे दिया है हमारे पास बयासी गुणे चौंतीस, इसका गुणा करेंगे तो सबसे पहले हम चार का गुणा दो में करेंगे तो चार दूनी आठ, उसके बाद चार का गुणा आठ में करेंगे तो आठ चौक बत्तीस और तीन दूनी छः, बत्तीस छः अड़तीस, अड़तीस का आठ हासिल लगा तीन, और इसका गुणा इसमें करेंगे तो आठ त्रिक चौबीस, चौबीस तीन सत्ताईस, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईस सौ अट्ठासी, यानी कि दो हज़ार सात सौ अट्ठासी। यह हो जाएगा हमारा सही उत्तर। तो अब चलिए हम दो अंकों का गुणा शॉर्ट मेथड से करना सीख गए हैं। अब हम तीन अंकों का गुणा करना सीखेंगे। इसमें थोड़ा लंबा प्रोसेस है, लेकिन अगर आप इसे प्रैक्टिस करेंगे डेली तो आपको यह आसान लगेगा। तो इसमें सबसे पहले हम तीन अंकों का गुणा का नियम सीखते हैं। जैसे हमारे पास दिया होगा ए बी सी, उसके बाद डी ई एफ। इसका गुणा हम सबसे पहले क्या करेंगे, एफ का गुणा सी में या फिर सी का गुणा एफ में, तो इसका गुणा इसके साथ। उसके बाद दूसरा स्टेप क्या है, एफ का गुणा बी में या फिर ई का गुणा सी में, तो यहाँ से इन दोनों का गुणा करके प्लस कर देंगे। अब इसके बाद हम एफ का गुणा ए में और उसके बाद डी का गुणा सी में, यानी कि इस तरीके से कोने कोने वाले का गुणा कोने कोने वाले के साथ। उसके बाद हम बी का गुणा ई में करा के जोड़ देंगे, यानी कि इन सभी को हम प्लस कर देंगे। उसके बाद चौथा स्टेप है ए का गुणा ई में और बी का गुणा डी में, यानी कि इस तरीके से, इस तरीके से हो गया। और अंतिम ए का गुणा डी के साथ, यानी कि इस तरीके से। यह रहा इसका प्रोसेस। तो चलिए हम इस पर अप्लाई करते हैं अपने प्रश्न पर। तो यहाँ पर दिया है हमारे पास 435 गुणे दो सौ चौहत्तर। तो इसे हम सबसे पहले क्या करेंगे, पाँच चार का गुणा पाँच करेंगे, तो यहाँ से हो जाएगा चार पंचे बीस, हासिल लगा दो। अब इसके बाद चार का गुणा तीन में करेंगे, चार तीन बारह और सात का गुणा पाँच में, पाँच सात पैंतीस, बारह और पैंतीस को जोड़ लेंगे तो यह हो जाएगा सात, यह हो जाएगा चार, सैंतालीस, सैंतालीस में और दो हासिल जो बचा था उसे जोड़ेंगे तो यहाँ से हो जाएगा उनचास और हासिल लगेगा हमारे पास, यानी कि हासिल बचेगा चार। अब इसके बाद तीसरा स्टेप है इसका गुणा इसके साथ, यानी कि इस कोने से इस कोने को, तो यह हो जाएगा चार चौक सोलह, उसके बाद इसका गुणा इसके साथ पाँच दूनी दस, अब इसका गुणा इसके साथ सात त्रिक इक्कीस, अब इसे जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा सात, यह हो जाएगा एक दो और दो चार, यानी कि सैंतालीस, लेकिन चार हासिल था, इसको भी जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा सात चार ग्यारह, यानी कि इक्यावन, इक्यावन की एक लिखेंगे, हासिल बचा पाँच। अब इसके बाद हम सात का गुणा चार में करेंगे, सात का गुणा चार में करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस और तीन दूनी छः, यानी कि अट्ठाईस और छः आठ छः चौदह, यहाँ पर चौंतीस, लेकिन हासिल पाँच था तो यह हो जाएगा उनतालीस, यानी कि आया नौ और हासिल बचा हमारे पास तीन। अब उसके बाद इसका गुणा इसके साथ कराएंगे, चार का गुणा दो के साथ, तो यह हो जाएगा चार दूनी आठ, आठ तीन ग्यारह, यानी कि यहाँ पे हो गया ग्यारह। तो यही हो जाएगा हमारा सही उत्तर। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि यह भी प्रश्न आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। अगर आप इसका डेली प्रैक्टिस करेंगे तो आपको यह आसान लगने लगेगा। मैं इसे आपको समझा रहा हूँ तो मुझे समय लग रहा है, लेकिन आप अगर डेली करेंगे तो आपको आसान लगेगा। तो चलिए इसी तरीके से एक गुणा और देखते हैं जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और हाँ, वीडियो आपको अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप में शेयर करें और वीडियो को लाइक कर दें। तो फिर चलिए इस प्रश्न को सीखते हैं। यह दिया है हमारे पास दो एक के दो, उसके बाद तीन एक के तीन, चार दूनी आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह की एक हासिल लगा एक। अब इसके बाद इसका गुणा इसके साथ पाँच एक के पाँच, सात दूनी चौदह, चार तिहाई बारह, जोड़ेंगे तो पाँच चार नौ, नौ दो ग्यारह, हासिल एक, एक एक दो एक तीन, और एक हासिल था जोड़ेंगे तो हो जाएगा यहाँ से बत्तीस, बत्तीस का दो हासिल लगा तीन। अब इसके बाद इसका गुणा इसके साथ पाँच चौक बीस, बीस सात त्रिक इक्कीस, अब इसे जोड़ेंगे तो इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा इकतालीस, और हासिल तीन था तो यहाँ से हो गया हमारे पास चौवालीस, हासिल लगा चार। अब इसके बाद हम इसका गुणा इसके साथ करेंगे तो यह हो जाएगा पाँच सात पैंतीस, पैंतीस चार उनतालीस, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नौ चार दो एक दो, यही हो जाएगा हमारा सही उत्तर। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो फिर चलिए अब मिलते हैं हम अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही।